Hey what's up guys, welcome back once again, दोस्तों आची कहानी जो explain करने जा रहे, वो असल में newly couple के एक बहुत ही दिल्चस्प survival story होने वाली है, तो चलिए शुरू करते हैं, हमें किसी अंजान जगा को दिखाया जाता है, जिसका नाम हमें आगे पता चलेगा, पर उसी जगा पर हम किसी अग्याच चीज इसको आसमान से गिरते हुए देखते हैं, जो दिखने में लाल कलर की लग रही थी। फिर हम एक जंगल का सीन देखते हैं जहाँपर एक हिरन को खड़ा हुआ पाते हैं, वो देखने में बहुत ही औजीब लग रहा था, क्योंकि उसकी एक सीन को किसी ने बहुत ही बेहरैम पर जो पिछले तीन साल से साथ है लेकिन उन्हें अभी तक शादी नहीं करी हाला कि जॉन इस चीज के लिए कब से तयार है लेकिन वह क्लियर की anxiety problem की वज़े से रुका हुआ है और यह attack उसे पास में हुए कुछ बहुत ही बेरहम हास्तों की वज़े से आते हैं जिसे वह आज के दोरान देख पाते हैं अब जंगल के अंदर जाने से पहले वह एक छोटी से लोकल काफे में रुखते हैं और कुछ खाते हैं तभी महाँ पर काम करने वाला एक लड़का आकर उसे बहुत ही आजीव में बूचता है क्या उन्होंने किसी red star को गिरते हुए देखा है पर मना कर देते हैं और हसने लगते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि शायद वो लड़का मजाक कर रहा है पर उसकी शकल देखकर तो बिलकुल भी नहीं लगत ये बात उसके लिए मजाक है क्योंकि वो बहुत जादा डरा हुआ था शायद ये लड़का उसी चीज के बारे में बात कर रहा है जो हमने कहानी की शुरूआत में उसी जंगल में गिरते हुए देखा था वो भी रड़का था अब इत्वाक की बात यह है मिए हैं कि भी आवास को महसूस कर पाते हैं जो कि इन्हें अभी तक पता चल नहीं पा रहा है क्योंकि ये अपनी मस्ती में मगन है लेगिन कुछ ही देर बाद क्लियर को एसास हो जाता है इस चीज का वो पीछे मुल कर देखती भी है क्योंकि ऐसा लग रहा था जैसे कोई उन्हें चुप चुप कर देख रहा हूँ लेकिन वहाँ कोई भी मौजूद नहीं था ये बस उसका एक वहम हो सकता या फिर कोई जानवर उदर जान बहुत ही जादा एकसाइटेड होता है इस जगा को एकस्प्लोर करने के लिए इसलिए वह चलता ही रहता है और बहुत ही दूर तक वह लोग ट्रेक कर लेते हैं ऐसे करते करते सूरज भी ढ़लने को आज जाता है और वह वहीं पर कैम्प लगा लेते हैं इसी बीच दोनों में बाती भी होती है और जान किसी सर्प्राइस की बात क्लियर से कर रहा था पर उस बारे में वो जादा हिंट नहीं देता और सोने को कहता है पर क्लियर को चैन ही नहीं आ रहा था उसे बार बार कुछ महसूस हो रहा था कि कोई तो उनके पास जरूर है इसलिए वो बाहर आ जाती है और देखने की कोशिश करती है और तब उसे वही दूर खड़ा वो बिना सिंग वाला हिरन दिखाई देता है तब पीची से जॉन आ जाता है जिसे वो काफी डर जाती है उसे पूरी बात बताती है लेकिन जॉन उसे सोने को कहता है आज वो बहुत ही जादा ठक गई है इसलिए उसे ऐसे उल्टी सीदी चीज़े दिखाई दे रही है और अब क्लियर भी सोने के लिए चली जाती है अगली सुबा ये लोग फिर से आगे बढ़ते हैं यही था उसका सप्राइज जिसे वो कई दिन से प्लान कर रहा था लेकिन दोस्तों यहाँ पर कुछ बहुत ही अजीब होता है जो की नहीं होना चीए था क्लियर को फिर से अंजाइटी अटाक आने लगते हैं और उसकी पूरी दुनिया ही घूम जाती है पर जॉन उसे समालता है और उसे बैठने को कहता है लेकिन उस बेचाले को तो मोई मोई हो गया था वो उस रिंग को रख लेता है और उसको अराम करने को कहता है अब दीरी दीरे रात होने लगती है और आज यह कहीं जादा दूर जा भी नहीं सकते इसलिए जौन थोड़ा अपसेट होता है पर तभी क्लियर कुछ ऐसा कह देती है जिसे वो खुद तो कंट्रूल नहीं कर पाता और फिर वो सब बोल देता है जो उसने सुबा सहन कर लिया था बात इतनी बढ़ जाती है कि वो उसकी पैरेंट्स के रिष्टे के उपर टॉंट मार देता है और कहता है कि वो उनकी तरह नहीं बनना चाहता अब आपको लग रहा होगा कि सुबा इतना सब कुछ हो जाने के बाद क्लियर जौन से माफी माँगेगी लेकिन वो उसे पूछती है कि तुमने वो सब करने की क्या जरूती और तुमने वो किया ही क्यों ये सुनकर जौन की तो सुलक जाती है और वो गुस्सा होकर टेंट में चला जाता है सोने के लिए मतलब इतना सब कुछ उसने किया उसके लिए लेकिन clear को उसके पैयार का हिसास नहीं है लेकिन दोस्तों यहाँ पर notice करने वाली बात यही थी कि अभी-भी उन्हें कोई देख रहा था आकिर कौन है यह जो उन्हें छुप कर देख रहा है अब दोनों सो जाते हैं चलो इसी बहाने उनकी बहस तो खतम हो गई लेकिन आज का दिन इनके लिए बहुत ही डरावना और आजीब होने वाला है खास कर clear के लिए क्योंकि जब वो सो कर उठती है तो देखती है कि उसके पास जौन मौजूद नहीं है वो उसके लिए एक को नोट छोल कर गया है कि वो पास में ये वाक पर जा रहा है थोड़ी देर में लोट आएगा अब ये देखकर वो खुद भी ऐसी टहलने के लिए चली जाती है कि तब ही उसकी नजर एक पीड़ पर पड़ती है जिसके उपर किसी नाकूनों के निशान थे उन्हें देखकर लग रहा था कि ये शायद किसी इनसान की हो सकती पर इसके बाद जो चीज वो देखती है उसकी तो रूप तक काप जाती है उसी पेड़ के नीचे वही हिरन दिखता है जिसे हमें कहानी के शुरुआत में देखा था उसे किसी ने बहुत ही बेहरैमी से मां डाला था और उसके पूरे पीट को फार दिया था उसकी उपर काली कलर का जाल भी पड़ा हुआ था जो कुछ बहुत ही अलग तरह से दिख रहा था इतनी में महाँ पर जॉन आ जाता है उसे समालता और वो उसे सब कुछ बताती है कि ये वही हिरन है जिसको कल रात में मैंने देखा था लेकिन अब उसकी ये हालत कैसे हो गई तो वो उसे एक बुक दिखाता है जिसमें ऐसे वाइल्ड एंडमल के बारे में लिखा हुआ था कि शायद ये किसी बीमारी के वज़े से हो गया हो या फिर किसी जानवन ने उसे खा लिया होगा अभी जंगल में लाख हो ऐसे हिरन है तो में उदास होने की जुरुत नहीं है रात में वो उसे यकीन दिलाता है कि तुम्हें डरने की कोई भी जुरुत नहीं है, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम बस अभी इस पल को एंजॉय करो. Next morning होती है, और अगले सुबा जॉन वाक पर नहीं जाता, बलकि आज वो clear के लिए खाना बनाता है, कुछ मशलियों को पकड़ने के लिए पास की नदी किनारे जाता है, वही clear भी ऐसी घूम रही होती है, इतने में उसे एक cave दिखाई पड़ती है, जिसके अंदर जाने की उसकी इच्छा जाकती है, इसलिए वा अंदर चली जाती है, उसे वहाँ पर कुछ बहुत या जीब तर कर रहा था, अब उसे बस इंतिजार है तो clear का, लेकिन वो कहीं दिखाई देनी लिए है, इसलिए वो उसे ढूनने के लिए जाता है, थोड़ी दूर जाने पर उसे एक जगाँ पर वो खड़ी हुई मिलती है, जौन उसे पुकारता है, लेकिन उसका कोई जवाब नहीं आ ला था, ऐसा लग रहा था कि वो अपना नाम ही भूल गई हो, इसलिए जौन उसके करीब जागर उसे पूछता है कि तुम यहाँ पर क्यों खड़ी हो, पर दोस्तों जब clear पलटती है तो वो कोई और ही थी, उसके चेहरे सारे expression ही गायब हो चुके थे, ऐसा लग रहा था कि मानों वो कोई रोबोट हो, बस सीदे खड़ी थी, जौन यह देखकर थोड़ा जीफ फील करता है लेकिन वो कुछ कहता है नहीं, उसे लगता है कि शायद वो कल वाली बात को लेकर नाराज है, इसी वज़े से वो उसे जादा कुछ नहीं पूछता है, अब रात में जब ज चाकू होता है और वो बताती है कि उसे लगा कि शायद कोई जानवर है, इसलिए वो बाहर आ गई, दिन जौन उसे कैम्प में ले जाता है पर रात से सुबह हो जाती है, क्लियर की ना तो आंग चपकती है और ना ही वो हलकी सी हिलती है, ना ही जरा भी देर सोती है, आकिर य चानी आगे बढ़ती है, सुबह होने पर क्लियर ऐसी है जीब बिहेव कर रही थी, एक साइड मुग कर वो चुप चाप बैठी रहती है, लेकिन कुछ देर हो जाने के बाद वो अचानक से जौन से सौरी बोलती है, और ये भी कहती है कि तुम सही थे, मैं ही गलती, चलो मु और वो सीधा ही जाकर पत्थर पर गेता, जिससे कि उसकी मौत हो जाती है, मतलब अभी सिर्फ रपोजी करा था और उसकी जान चली गए, अब क्लियर वहाँ से भागना शुरू कर देती है, पर बीश में उसका पैर मुल जाता है, वो जाकर गिरती है एक पत्थर पर, जिसस कुछ याद नहीं है, शौन तो पुलिस को कॉल लगाने का ट्राई भी करता है, लेकिन या तो नेटवर्क नहीं आ रहा था, इसलिए वो डिसाइड करता है कि आज की रात वो यहीं पर गुजारेगा, और फिर कल सुबह उसे लेकर अपनी कार के पास जाएगा, पर दोस्तो में वहाँ पर क्लियर भी पीछी से आ जाती है, उसके हाथ में चाकू होता है, जिसे देखकर रेवी बहुत ज़ादा डड़ जाती है, लेकिन वो चाकू उन्हें मानने के लिए नहीं, बलकि उनके पीछे खड़े जौन को माननने के लिए था, जी हैं दोस्तों, ये था इस से तगला ट्विस्ट, जौन अभी भी जिन्दा है, लेकिन कोई इनसान इतनी उचाई से सीधा पत्थर पर गिनने के बाद भी कैसे जिन्दा रह सकता है, वो सच में इनसान ही तो है, नहीं मुझे नहीं लगता, आपको क्या लगता है, इसकी भी गंफरमेशन आपको कुछ देर में मिल जाएगी, अब वो त्नों ही वहाँ से भागने शुरू करते हैं, पर क्यों ये तो हमें भी नहीं पता, लेकिन इतना हम जरूर आपको बता दें, कि कुछी दूर जाने के बाद ही जौन उस कपल को बहुत ही बेरहमी से मार देता है, और अब बारी थी क्लियर की लेकिन मानने से पहले वो उसके एक सवाल करता है कि आकिर तुम्हें कैसी पता चला मेरे बारे में, यहाँ पर खुलेंगे इस कहानी कैसली पते हैं, जी हां दोस्तों, हम पास में जाते हैं जब क्लियर को वो केव मिली थी, तो वो उसके अंदर गई थी, वहाँ पे असल में उसे जान की बॉडी मिलती है, जो पहले ही मर चुका था, उसको असल में एक एलियन ने मारा था, जी हां, एक एलियन जिस चीज़ को आपको इस कहानी के शुरुआत में आसमान से गिरती हुए देखा था, वो उसी का स्पेश शिप था, उसने पहले जान को मारा, और पर उस पता चल चुका था, इसलिए वो उसके सामने किसी भी तरह का कोई भी एक्स्प्रेशन नहीं दे रही थी, उसने प्लान भी बनाया था कि वो से मार देगी, इसलिए उसने धक्का भी दिया, लेकिन वो फिर से हीलो गया, मतलब ये एलियन बहुत ही ताकदवर है, और ये धरती पर ये पहला experience था, किसी इंसान से आज उसका पहली बार पाला पड़ा था, वो बहुत कोशिश करता है कि किसी तरह से Claire को मार दे, पर अब सोस की वो ऐसा कर नहीं पाता, क्योंकि जब इसने जॉन की सारी चीज़ों को absorb किया, तो उसके अंदर Claire के लिए वो feeling भी चली उसके लिए वो प्यार भी मौजूद था, जो Claire के लिए John के अंदर था, जो कि अब उस alien के अंदर जा चुका है, उसके लिए चीज़े एकदम नहीं थी, इसलिए वो समझ नहीं पता कि असल में वो करी थो करी क्या, इस चीज़ का फायदा उठा कर Claire उसे और फासने लगती ह और वो उसे वही बाते बोलती है, जो कि जौन को बोला करती थी, और उसे ये सब बाते सुनकर वो alien और परशान होने लगता है, और confuse होने लगता है, उसके सिस्टम में आज पहली बार प्यार से पाला पड़ा था, जो कि एक बहुत ही भयानक बला है, जिसने भी इसको लाकर बीच पर ले आता है, और वो उसे अपने प्यार का इजहार करता है, और कहता है कि यहां पर रहने का कोई फाइदा नहीं है, क्योंकि कुछी देर में मेरे और भी साथी यहां पर आ जाएंगे, लेगिन क्लियर नहीं मानती, इसी बीच उसकी नजर एक शार पर पढ़ देती है, और फिर समुन्दर की और भागना शुरू कर देती है, इलियन बार बार उसे रोगता है, और कहता है कि मैं तुमारी मदद करना चाहता हूं, लेकिन जब वो थोड़े और अंदर जाती है, तो वो शार का कर सीधा उस इलियन को खा जाती है, ऐसा इसलिए हुआ क्य इसको खा कर खुद को स्टेबल करती है, उदर वो एलियन फिर से पानी से बाहर आ जाता है, उस शार को मार कर, और उसने खुद को पूरी तरह से हील करना भी शुरू कर दिया, इतनी में क्लियर इदर उदर भागने का ट्राई करती है, वो उसके पीशे आकर खड़ा हो जात अब उसे ही सोक करने के लिए तयार था, बस यही एक रास्ता है उसे अपनाने का, लेकिन वो यह भूल गया था कि क्लियर के अंदर इतनी सारी एंजाइटी है, जो किसी हस्ते खेलते आदमी को भी जिन्दा लाश बना सकती है, और उन्हें भी उसने पूरी तरह सोक लिया थ फिर क्या था क्लियर उन सभी बातों का इस्तिमाल करने लगती है और फिर उसके सामने उन दिनों का जिक्र करने लगती है, जब उसके डाड उसकी मॉम को मारा करते थे, जब उसकी छोटी बहन ने खुद कुशी कर ली, एक दिन जब उसके डाड शराप पी कर उसकी मॉम को पीट रहते ये सब सुनकर उस alien को panic attack आना शुरू हो जाता है और clear को कुछ नहीं होता क्योंकि सब कुछ तो उसके अंदर transfer हो गया था अब बस उसकी body बची थी वो तल अपना शुरू हो जाता और उसे दर्द होने लगता है और अब यहां कोई pill भी नहीं बची वो alien clear से मदद मांगता है जो कि वो करती भी है उसका सर कुछल कर जी हां जी हां दोस्तों वो उसके आंद कर देती है और वहां से भाग कर अपनी कार के पास आ जाती है और उसे लेकर निकल जाती है अपने घर की ओर लेगिन जरा कार को break लगाई है अब यह कहानी यहीं पर खतम नहीं प्रकिदा क्लियर के कार के रेडियो से खुद को जोल लिया जिसके जरीय वो क्लियर से बात करता है वो इतने असानी से उसका पीशा नहीं छोलेगा इसी दुरान वो देखती है कि आसमान से बहुत सारी रेड स्टार जैसी कुछ चीज़ है नीचे आ रही है जी हां ये कुछ बलकि उसके दोस्तों की एलियन शिप है अब इसी जगा पर वो खुद का कबजा करने के लिए आ रहे है यानि कि क्लियर को वो एलियन जल्दी ढून लेगा यही सोचकर वो रोने भी लगती है शायद वो एलियन क्लियर को ढून ले और इस बारी वो से अपने साथ ले जाने का ट्राइ करे या फिर जबरदस्ती ले जाए कुछ भी हो सकता है फिलाल इस पार्ट में हमें इतना ही देखने को मिलता है शायद पार्ट तू में हमें इसके आगे कहानी देखने को पता चले और आखिर वो एलियन कौन है और उनके पास इस शक्तिया कहां से आई, तो पार्ट टू के लिए हमें 450 कॉमेंट और 4000 लाइक का टार्गेट रखते हैं, इस टार्गेट को पूरा जरूर करिएगा, मिलते हैं अगले वीडियो में, पीस आउट